हेलो दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों। आज आपको बताएंगे कि अगर आप भी अपना pf का पूरा पैसा निकालना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या-क्या शर्त का होना ज़रूरी है, मतलब कि आप क्या-क्या प्रोसेस करो अपने pf या यूएन अकाउंट के साथ, तो वह हम आपको बताएंगे, तभी जाके आप अपना pf का पैसा पूरा निकाल पाओगे ऑनलाइन प्रोसेस से। तो दोस्तों पूरा बताऊंगा, वीडियो में बारीकी से एक एक चीज़ समझाऊंगा। पहले तो दोस्तों आपकी KYC Approved होना ज़रूरी है। अब KYC में क्या-क्या डॉक्यूमेंट होते हैं यह भी हम आपको बारीकी से समझाएंगे। KYC आपके pf या यूएन अकाउंट के साथ अप्रूव्ड होना ज़रूरी है, ठीक है। मैं आपको रिपीट इसलिए कर रहा हूँ, जब तक अप्रूव्ड नहीं होगा तब तक आप अपना pf का पैसा नहीं निकाल पाओगे। तो बैंक की KYC सबसे महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि जो भी पैसा आपका आता है वह आपके बैंक अकाउंट के अंदर आता है। तो जो भी आपने खाता आपने अप्रूव्ड कर रखा है, जो भी मतलब कि बैंक का, किसी भी मतलब बैंक का हो, ऐसा कुछ नहीं है कि यही बैंक का होना चाहिए, किसी भी बैंक का हो, लेकिन उसको अप्रूव करवाना आपको ज़रूरी है। अब PF KYC के अंदर आपकी जो बैंक आपने जोड़ रखा है उसको सही तरीके से आईएफएससी कोड वगैरह डालने के बाद, अकाउंट नंबर डालने के बाद अप्रूव जरूर करवा ले, क्योंकि अप्रूव होगा तभी आपका pf का पैसा आएगा आपके अकाउंट में। अब ये बोलते हैं कि KYC कैसे करते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को तो KYC करना आता नहीं है, लेकिन कुछों को आता है तो वो अपना कर लेते हैं। तो pf या यूएन अकाउंट के साथ जब बैंक की KYC करने का जो प्रोसेस आता है, तो ये फोटो के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप यहाँ देखिए, इसको बोलते हैं बैंक की KYC को करना। लेकिन आप ओनली बैंक की KYC कर सकते हो, लेकिन उसको अप्रूव आपकी जो कंपनी होती है वही उसको देती है। आप KYC कैसे करते हैं उसका आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वीडियो देख लेना, प्रॉपर मैंने उसमें समझाया कि बैंक की KYC कैसे करें। अब दो स्टेप आते हैं, जैसे ही आप अपना बैंक अकाउंट को जोड़ देते हो तो उसमें दो स्टेप आपके आते हैं। पहला स्टेप आता है आपका Verification Under Process का, दूसरा स्टेप आपका आता है pending with employer for digital signature. मतलब कि जैसे ही आप अपनी KYC को डाल देते हो तो वो कुछ दिन में आपकी Verification Under Process दिखाती है, या तो या फिर वो Verification Under Process कुछ दिनों बाद चेंज हो जाती है, तो दूसरा ऑप्शन आ जाता है उसका pending with employer for digital signature. सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अब यह क्या होता है, अब आपका जो कंपनी है उसके पास ये जाती है pending with employer for digital signature, ये बताती है कि जो भी आपकी कंपनी है उसके पास आपकी KYC जा चुकी है और वह उस आपके जो एम्प्लॉयर है उसके पास ये पेंडिंग है। अब वह अपनी कंपनी का जो भी आपका मालिक है, एचआर है, या फिर आपका जो भी ठेकेदार लगता है या जो भी संस्था का जो भी है मालिक, उसके पास ये एम्प्लॉयर के पास जा चुकी है। अब वह उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वह उसको कितने दिन में अप्रूव देगा, क्योंकि जब तक आपकी KYC को अप्रूव नहीं मिलेगा, मैं आप, आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ, क्योंकि अप्रूव जब होगा, आपकी जो बैंक की KYC Approved होना जरूरी है। अप्रूव्ड होगी, बैंक की KYC हुई, आधार कार्ड हुआ और आपका पैन कार्ड हुआ। पैन कार्ड भी ज़रूरी है क्योंकि पचास हज़ार से ज़्यादा का जो अमाउंट निकालते हैं तो उसके अंदर पैन कार्ड भी अप्रूव्ड होना जरूरी है। तो तीन KYC सबसे महत्वपूर्ण होती है, आपका जो आधार कार्ड होता है, बैंक होता है और पैन कार्ड होता है। तो तीनों का अप्रूव होना जरूरी है, तभी जाके आप अपना pf का पैसा विड्रॉल कर पाओगे। अगर आपकी KYC बहुत दिनों से बैंक की pending with employer for digital signature दिखा रही है तो ये बहुत बड़ी समस्या है। आप यहाँ देख सकते हो, मैंने एक डेट को भी दिखाया गया है, 31 जनवरी 2023 का एक रिकॉर्ड है, वह अभी तक पेंडिंग का रिकॉर्ड यहाँ पर दिखा रहा है। तो ये KYC अभी तक अप्रूव नहीं हुई है, क्योंकि यहाँ पर जो ये कंपनी है इसका जो मालिक है, एम्प्लॉयर है, वह कंपनी बंद हो चुकी है, तो वह KYC को कैसे अप्रूव करेगा। ठीक है ना, आपको समझ में आ रहा होगा। अब कंपनी ही बंद होगी और KYC pending दिखा रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या करें। ऐसी सिचुएशन में मैं आपको बताता हूँ, आप अपने जो भी EPF ऑफिस है नज़दीकी उसमें जाके संपर्क करें, क्योंकि नज़दीकी EPF ऑफिस में जब आपके संपर्क करोगे तो वहाँ से आपकी KYC को अप्रूव मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट कुछ की मांग होती है, वहाँ आप जमा करके आप अपनी KYC को अप्रूव करा सकते हो। रीजनल ऑफिस में आपको जाके मिलना है, तभी जाके आप अपना PF का जो पूरा पैसा है उसको निकाल पाओगे पेंशन तक। ठीक है ना, मतलब PF का पैसा प्लस ऑन, ऑनलाइन पेंशन विड्रॉल, ठीक है, ये दोनों आप आराम से कर पाओगे और आपका पैसा जो कुछ इस प्रकार से नजर आएगा और आपका पैसा आ जाएगा। ठीक है, समझ में आपको आ रहा होगा। कुछ इस प्रकार से विड्रॉल जब होता है तो सेटल्ड दिखाता है कुछ इस प्रकार से, और जो आपने अकाउंट दे रखा है अपने बैंक, उसके अंदर आपका PF का पैसा आ जाता है, बैंक अकाउंट जो आपने दे रखा है। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस बताया कि आप अपना बैंक की KYC, आधार कार्ड या पैन कार्ड, इनको अप्रूव करवाना जरूरी है। आप अपनी कंपनी से अप्रूव जरूर इनको करवा ले, क्योंकि ये जब तक अप्रूव नहीं होगा तब तक आप PF का पैसा विड्रॉल नहीं कर पाओगे ऑनलाइन प्रोसेस से। तो इस प्रकार से आप अपना, अगर आपकी KYC pending with employ for digital signature दिखाती है तो उसको भी आपको अप्रूव जल्द से जल्द करा लेना है, क्योंकि कंपनी जब आपकी ऑन नहीं होती है तो उस सिचुएशन में क्या होता है, आपकी KYC pending ही दिखाती रहती है, क्योंकि कंपनी बंद हो जाती है तो जब जाके ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, या फिर आप कंपनी छोड़ देते हो तब भी वह पेंडिंग दिखाती है। तो आप अपनी KYC को अपलोड कराने के लिए क्या करोगे, एक नई कंपनी में आपको ज्वाइनिंग हो जाना है। जैसे नई कंपनी में आप ज्वाइनिंग होते हो तो आपकी KYC नई कंपनी आपकी KYC को अप्रूव दे देगी। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा और आप अपना KYC को अपलोड कराने के बाद आप PF का पैसा अपना विड्रॉल करवाना सीख गए होंगे। इस प्रकार से आप विड्रॉल करवा सकते हो और आपका पैसा आपके अकाउंट में कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।